हम भी शायद काम के हों आपके, हाशिए पर गौर तो फरमाइए। नमस्कार, सलाम। NewsClick के इस खास कार्यक्रम chunav chakra में आपका स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। बड़ी पार्टियों, बड़े दलों की हर कोई हर समय बात करता है, लेकिन छोटी पार्टियाँ, छोटे दल, इनका क्या? जबकि ये भी हर चुनाव में बड़ी भूमिका निभाती हैं। उत्तर प्रदेश चुनाव में भी इनकी अहम भूमिका रहने वाली है। सामाजिक और राजनीतिक समीकरण के हिसाब से यह छोटी पार्टियाँ किसी न किसी जाति या समूह का प्रतिनिधित्व करती हैं। आज के इस खास एपिसोड में हम इसी सब पर बात करेंगे, लेकिन पहले देख लेते हैं यूपी में इस समय कौन-कौन से छोटे दल हैं जो सक्रिय तौर पर राजनीति में हस्तक्षेप कर रहे हैं। यूपी में कई छोटी पार्टियाँ हैं जो अपने सामाजिक और जातीय समूह में बड़ा प्रभाव रखती हैं। हर बड़ा दल इनसे गठबंधन को ही अपनी सोशल इंजीनियरिंग कहता है। इस समय कई छोटी पार्टियाँ सत्ता में भागीदारी के लिए अपना दावा ठोक रही हैं। ये दल या समूह हैं सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी यानी एसबीएसपी, महान दल, आदिम समाज पार्टी, प्रगतिशील मानव समाज पार्टी, राष्ट्रीय जलवंशीय क्रांति दल, राष्ट्रीय जनसंभावना पार्टी, सर्वजन समता पार्टी, अभय समाज पार्टी, अखंड जलवंशीय सेना। ये दल समाजवादी पार्टी के आसपास हैं। इन्होंने उनसे गठबंधन किया है या करने जा रहे हैं। akhilesh yadav का इस बार अपने चाचा शिवपाल सिंह यादव और उनकी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी लोहिया से ठीक-ठाक तालमेल हो जाएगा। इनके अलावा छोटे दलों में एक बड़ा दल पहले से ही सपा के साथ है और वो है RLD यानी राष्ट्रीय लोकदल। इस बार भी चुनाव पूर्व गठबंधन की घोषणा हो चुकी है। किसान आंदोलन के दौरान RLD को भी काफी मजबूती मिली है। दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी के आसपास भी कई छोटे दल हैं और कई को जोड़ने या तोड़ने की कोशिश की जा रही है। इन दलों में प्रमुख हैं अपना दल, निषाद पार्टी, प्रगतिशील पार्टी, भारतीय सुहेलदेव जनता पार्टी, शोषित समाज पार्टी, भारतीय मानव समाज पार्टी, मुसहर आंदोलन मंच, मानव हित पार्टी, पृथ्वीराज जनशक्ति पार्टी, भारतीय समता समाज पार्टी। रामधनी बिंद ने हिस्सादारी मोर्चा बनाया है, जिसमें अपना दल और प्रगतिशील पार्टी को छोड़कर उपयुक्त सातों पार्टियाँ शामिल हैं। इनके अलावा यूपी के एतबार से नई या छोटी पार्टी आम आदमी पार्टी, एआईएमआईएम भी सत्ता में भागीदारी की चाहत रखती है। इस तरह देखें तो 20 से भी ज्यादा छोटी पार्टियाँ इस समय यूपी की सामाजिकी और राजनीति को प्रभावित कर रही हैं या कर सकती हैं।
NewsClick report. आपने देखा बीजेपी और समाजवादी पार्टी दोनों अपनी सोशल इंजीनियरिंग के तहत छोटे छोटे दलों को अपने साथ जोड़ रही हैं। इन चुनावों में इस सब का क्या रोल रहने वाला है, इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ यूपी की सामाजिकी और राजनीति को करीब से देखने जानने वाले वरिष्ठ पत्रकार अरुण कुमार त्रिपाठी जी हमारे साथ हैं। अरुण जी, आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद मुकुल जी।
आपने यूपी की राजनीति को काफ़ी करीब से देखा, समझा और लिखा। छोटे दलों पर भी आपसे पहले बात हुई थी। छोटे दलों की क्या भूमिका रहने वाली है इन चुनाव में?
जिस तरह से दो प्रमुख प्रतिद्वंदी जो इस चुनाव में दिखाई पड़ रहे हैं, तेज़ी से छोटे दलों को अपनी ओर खींच रहे हैं, उनसे गठबंधन कर रहे हैं, उसे लगता है कि छोटे दलों की एक महत्वपूर्ण भूमिका इस चुनाव में होने वाली है। चाहे वो भारतीय जनता पार्टी जैसा राष्ट्रीय दल हो और चाहे समाजवादी पार्टी जैसा उत्तर प्रदेश, थोड़ा मध्य प्रदेश, थोड़ा राजस्थान, इन जगहों पर अपनी दखल रखने वाला समाजवादी रखने वाली समाजवादी पार्टी हो, तो दोनों पार्टियाँ तेज़ी से जो है छोटे छोटे दलों को अपने से जोड़ रही हैं। समाजवादी पार्टी का भी आंकड़ा लगभग जो है वो कल वो अपने akhilesh yadav अपने चाचा शिवपाल यादव से मिले हैं, तो उनकी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी लोहिया भी गठबंधन करने जा रही उनसे, और उससे पहले वो महान दल जनवादी पार्टी सोशलिस्ट, राष्ट्रीय लोकदल पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी पूर्वी उत्तर प्रदेश की जो पार्टी है, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी और अपना दल कमेरावादी, और इस तरह से जो है कुछ और पार्टियों से वो आम आदमी पार्टी से भी संभवतः उनका गठबंधन हो। आ, लेबर एस पार्टी से विलय हो चुका है, भारतीय किसान सेना और समाजवादी पार्टी, कांसीराम बहुजन मूल समाजवादी पार्टी, उससे भी ब, ब, इनका एक गठबंधन होने जा रहा है। तो एक समाजवादी पार्टी भी अपना आंकड़ा तेजी से बढ़ा रही है, हो सकता है एक दर्जन हो जाए और हो जाए। और उसी तरह से भारतीय जनता पार्टी भी अपने साथ एक हिस्सेदारी मोर्चा बना है, उस हिस्सेदारी मोर्चा में बहुत सारी पार्टियां हैं और वो पार्टियां भी भारतीय जनता पार्टी से एक अलायंस किए हुए हैं। तो ये एक तरह से जो है वो कोई कोना छूट न जाए इस चुनाव में, ये भी एक कोशिश है। और इस पे मुकुल जी थोड़ा इस तरह से भी हम लोगों को देखना चाहिए कि जो आ, बड़े आख्यान हैं, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी जैसे बड़े राष्ट्रवादी हिंदुत्ववादी दल का आख्यान हो और चाहे समाजवादी पार्टी का अपना समाजवादी सामाजिक न्याय का आख्यान हो, वो अपने आप में संपूर्ण नहीं है, मुकम्मल नहीं है। इसलिए वह छोटे छोटे छोटी छोटी महत्वाकांक्षाओं को, आकांक्षाओं को अपने साथ समेटने की कोशिश कर रहे हैं, और जिसमें कहीं राजभर हैं, कहीं बिंद हैं, कहीं निषाद हैं, कहीं जो है गोंड हैं, कहीं जो है कोई और जाति की महत्वाकांक्षाएं, कहीं नोनिया जाति है। तो इस तरह के सब लोग अपनी अपनी हिस्सेदारी मांग रहे हैं इस राजनीति में।
जी, मैं वही उस पर ही आ रहा था कि ये तो दल हैं छोटे छोटे, ये किसी न किसी समूह या जाति समूह इन सब का प्रतिनिधित्व करते हैं।
जी जी। जी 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 जी।
तो सामाजिकी और आर्थिक प्रभाव की दृष्टि से इन दलों का क्या महत्व है राजनीति में और क्या हो सकता है?
जी। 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 एक तो इनका जो ये इतने छोटे छोटे दल क्यों बने हैं, आ, इसकी जो आवश्यकता है, इसका जो औचित्य है, वो बहुत स्पष्ट है कि आ, भारतीय जनता पार्टी जैसी राष्ट्रीय पार्टी भी जो है वो अपने भीतर सभी जातियों का समुचित प्रतिनिधित्व नहीं दे पा रही है। कुछ खास जातियां उनमें डोमिनेट करती हैं, जैसे कि उनमें जो है वो सवर्ण का तो वर्चस्व है ही, लेकिन उसके अलावा जो ओबीसी जातियों में से माइनस यादव जातियों का वर्चस्व है, दलितों में जो है वो माइनस जो जाटों हैं उनका उनको उनका प्रतिनिधित्व है। इसी तरह से समाजवादी पार्टी में जो है अगर यादव जातियों का बाहुल्य है तो दूसरी जो गैर यादव जातियां हैं ओबीसी की, उनका प्रतिनिधित्व कम है। और फिर अगर उनमें कहीं मान लीजिए कि जो है वो आ, जाटो जाति या दूसरी जातियां बसपा में हैं, तो जो गैर जाटो दलित हैं वो कहाँ जाएं, तो वो कुछ कट करके समाजवादी पार्टी से जुड़ रहे हैं अलग अलग तरीके से। तो जातियों की जो महत्वाकांक्षाएं हैं वो कोई भी दल अपने आप में पूरा करने की स्थिति में नहीं है। इसीलिए भिन्न भिन्न छोटे छोटे दल छोटे छोटे नेताओं के माध्यम से उभर रहे हैं और वह किसी बड़े दल की धारा में मिल करके और ना मिल करके बल्कि नदी के द्वीप बना करके, आप इसको इस तरह से कह सकते हैं कि बड़े दलों की जो धाराएं हैं वो नदी की तरह हैं और उसमें वो अपने आइलैंड्स बनाते हैं कि हम इसमें रहेंगे भी लेकिन हम अपने को विलीन नहीं करेंगे, ताकि हम बार्गेनिंग कर सकें, अपनी आइडेंटिटी भी बना सकें।
इतने छोटे छोटे ये दल हैं और क्या कुछ राजनीतिक फायदा वाकई में शैक्षिक, आर्थिक विकास अपने समाज का कर पाते हैं या नहीं?
हाँ।
किस तरह से अब तक का क्या अनुभव है?
नहीं, इसमें आ, एक हिस्सा तो निश्चित तौर पे जो निजी महत्वाकांक्षाओं का है, जो कि जो है आप अपना दल के ही बारे में कह रहे हैं, अपना दल कमेराबादी जो उनकी माँ ने बनाया है अनुप्रिया पटेल की।
जी। जी। जी।
दूसरी तरफ जो है जो भारतीय सुहेल देव समाज पार्टी जो थी वो टूट करके बीजेपी ने तोड़ दिया उन लोगों को।
जी।
तो एक जो है वो बाबूलाल राजभर हैं और एक कोई जो है वो भीम राजभर हैं, तो वो बीजेपी के साथ अलायंस कर गए।
जी।
तो अब राजभर वोटों राजभर का जो है जो राजनीतिकरण है वो शायद तीव्र हुआ उत्तर प्रदेश में और वो अपनी एक सशक्त उपस्थिति भी दर्ज करा रहा है, वो करा रही वो बिरादरी।
जी।
इसीलिए ओम प्रकाश राजभर लगातार अखिलेश जी के साथ जो है आ, आ, उनके विजय रथ विजय यात्रा में चल रहे हैं।
जी जी।
तो शायद उनकी उपस्थिति पूर्वांचल में ज़्यादा है और जगहों पर ज़्यादा है और वो आ, बंगाल की तर्ज पर खेला हो वो खदेड़ा हो वो सब नारा भी दे रहे हैं।
जी।
बीजेपी ने उनको काउंटर करने के लिए कहा है कि भाई ये तो आइडियोलॉजी हमारे साथ है और ये जितने छोटे दल सपा के साथ गए हैं ये राष्ट्रवाद के विरोधी हैं और वो इसलिए हमारे साथ जो हैं वो राष्ट्रवाद के समर्थक हैं।
राष्ट्रवादी, यानी उनके पास भी वैसे पिछली बार भी जो कहा गया, ये कहा जाता है, टर्म है ये सोशल इंजीनियरिंग, है ना, बहुत सारे दलों को बीजेपी अपने साथ लाई, शायद उसका फायदा भी मिला।
हाँ। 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 हम्म। हाँ हाँ हाँ।
आप कैसे देखते हैं बीजेपी के संदर्भ में?
देखिए देखिए बीजेपी का ये जो मामला है, ये बीजेपी छोटे दलों के साथ गठबंधन करके सत्ता पर आरूढ़ होने का जो राजनीतिक खेल है या राजनीतिक रणनीति है, ये उनकी बहुत लंबे समय से रणनीति है और बहुत दिनों से वो इस काम को कर रहे हैं। तो इसमें उनको, हालाँकि इस काम को सबसे अच्छी तरह से जो है सीपीएम ने पश्चिम बंगाल में किया था या केरल में किया था, शायद उन्होंने वो मॉडल वहाँ से लिया हो क्योंकि वो बहुत टिकाऊ मॉडल बनाया गया था जो है सीपीएम के द्वारा और किनारे पर तमाम जो है जो भी रिवोल्यूशन में यकीन करने वाले अलग अलग दल थे जो अपनी आइडेंटिटी मर्ज नहीं करना चाहते थे, लंबे समय तक शासन किया। उस चीज़ को अपनाया बीजेपी ने और सेंटर में भी सरकार बनाई और जगह जगह छोटे छोटे दलों से एनडीए का फॉर्मेशन उसका एक मतलब जो है परिणाम है।
जी। एनडीए।
उसको वो उत्तर प्रदेश में 2017 में भी उन्होंने किया था, उसका उनको लाभ मिला था और अब वो फिर उसको दोहराना चाहते हैं। लेकिन अब समाजवादी पार्टी ने वो चीज़ सीख ली है। समाजवादी पार्टी ने आ, 2017 में जो है वो अलायंस किया था congress के साथ, वो अलायंस बहुत फ्रूटफुल नहीं रहा, बहुत फलदायी नहीं रहा।
जी।
19 में उन्होंने बसपा के साथ किया, वो भी बहुत फलदायी नहीं रहा। तो उन्होंने सोचा कि मजबूत दलों से गठबंधन करने के बजाय जो छोटे छोटी लोगों की महत्वाकांक्षाएं हैं, तो वो एक दोहा है किसी का कि लघुता से प्रभुता मिले, प्रभुता से प्रभु दूर, और चींटी ले शक्कर चली हाथी के सिर धूल। तो ये लघुता से प्रभुता पाने का जो प्रयास है ये उत्तर प्रदेश में बहुत तेजी से चल रहा है।
जी, बेशक।
और इसके पीछे मुझे लगता है कि जो भी एक तरह से जो है वो जातियों को तोड़ने का जो आंदोलन है वो चूंकि कमज़ोर हो चुका है, उसमें वो धार नहीं है, तो जातियां अपनी राजनीतिक सत्ता के लिए जो है अलग-अलग आइडेंटिटी के साथ खींचतान रस्साकसी कर रही हैं। कोई बहुत बड़ा लक्ष्य सभी जातियों का नहीं है, लेकिन अपनी सत्ता में अपनी हिस्सेदारी हो जाए, कुछ जनप्रतिनिधित्व हो जाए और कुछ आरक्षण का लाभ हो जाए, कुछ शिक्षा में लाभ हो जाए, तो एक तरह से जातियों का राजनीतिकरण हुआ है।
जी।
राजनीति जातिवादी हुई है ये कहने की बजाय जो कास्ट का जो है पॉलिटिकलाइजेशन हुआ है। तो ये प्रोसेस आप यूपी में तेजी से देख रहे हैं।
अच्छा, जैसे हमने अभी आपने भी दोहराया कि गुरुवार को खबर आई कि शिवपाल और अखिलेश एक साथ आ रहे हैं, जो सुलह हो गई है चाचा भतीजा में, तो आने वाले समय में इसको आ, कुछ इसका प्रभाव आप देखेंगे राजनीति में, खासतौर से चुनाव में?
हम्म। हम्म। आप जरूर देखेंगे, क्योंकि एक तो जो है जो आ, 2017 में इस परिवार के झगड़े को एक तरह से आगे रख करके आ, समाजवादी पार्टी की कमजोरी को दिखाया गया था। समाजवादी पार्टी पर परिवारवाद का आरोप भी है और उसमें जो है तमाम चीज़ें हैं प्रकट रूप में, लेकिन परिवार की यूनिटी से उसको एक ताकत भी मिलती थी।
जी।
तो परिवार जो आरोप लगाने वाले हैं वो ये भी कहते हैं कि परिवार तो टूट गया, बिखर गया, तो शक्ति नहीं है। तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग शिवपाल में एक गठबंधन एक सांगठनिक क्षमता है, तो उस सांगठनिक क्षमता का संभवतः जो है वो समाजवादी पार्टी के लिए उपयोग हो सकेगा और इसलिए फ़ायदा भी मिलेगा।
अच्छा, एक इतना छोटा दल तो नहीं है पर है ठीक ठाक अच्छा बड़ा दल है RLD, वो भी समाजवादी पार्टी के साथ अब गठबंधन में है और पिछले दिनों किसान आंदोलन के चलते उसने अपनी ज़मीन को वापस पाया है काफ़ी कुछ पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ख़ास तौर से। तो आप इस गठबंधन को या इस अलायंस को किस तरह देखेंगे RLD के साथ?
नहीं, RLD का गठबंधन तो सबसे बड़ा शायद जो है, इस अखिलेश ने जो भी गठबंधन का एक इंद्रधनुष बनाया है, उसमें सबसे गाढ़ा और गहरा रंग तो जो है वो RLD का ही है। और अभी मेरठ के किसी गांव में जो रैली हुई है वो बहुत बड़ी सभा हुई है और इसने जो है जो है चुनाव के माहौल को बदलने में किसान आंदोलन ने और किसान आंदोलन के दबाव में ये जो गठबंधन बना है, इसकी एक बड़ी भूमिका है।
जी। बहुत बड़ी
वो वो एक जो है वो एक बड़ा मुद्दा प्रदान कर रहा है इस पूरी चुनावी राजनीति को, जो उसमें कि किसानों का मुद्दा जो है, जो भी भावनात्मक मुद्दे हैं राष्ट्रवाद के या मंदिर के या जो है वो एक तरह से धार्मिक मुद्दे हैं, उनकी बजाय उन्होंने क्लास इशू किसानों का जो है और किसानों से जुड़े हुए जो आर्थिक मुद्दे हैं उनको सतह पर ला करके रख दिया है। और दूसरा बड़ा काम ये हुआ है कि इस गठबंधन से जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाट और अल्पसंख्यक बिरादरी के बीच में जो झगड़ा था, जो डिवीजन था, वो डिवीजन खत्म हो रहा है। ये एक जो है वो बड़ी उपलब्धि हो सकती है।
उपलब्धि हो सकती,
ये सामाजिक, बड़ी सामाजिक उपलब्धि हो सकती है।
सामाजिक, जी।
राजनीतिक रूप से कितने वोट मिलते हैं, कितनी सीटें मिलती हैं, एक अलग बात है, लेकिन समाज की जो खाई है, अगर ये पार्टी जाती है किसी गठबंधन से, तो ये एक जो है वो कहना चाहिए कि बड़ी उपलब्धि है डेमोक्रेसी की, कॉन्स्टिट्यूशन की जो है।
जी बेशक, जी। बेशक, जी, बहुत पॉजिटिव वो जी। अच्छा, ये हिस्सेदारी मोर्चा क्या है, ये जरा सा समझाइए।
ये हिस्सेदारी मोर्चा जो है वो लगभग सात दलों का एक अलायंस है, जिसके कि हाँ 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 आप बीजेपी से जो स्वतंत्र देव सिंह जो कि स्वयं ओबीसी बिरादरी से हैं और वो मिर्जापुर के हैं और उन्होंने अपना इधर जो है वो बुंदेलखंड में अपना जालौन में ज़मीन वमीन राजनीतिक ज़मीन तैयार की, संघ से जुड़े हुए हैं, तो वो स्वयं जो है वो कुर्मी बिरादरी के हैं।
मतलब छोटे दल भी अपने अपने तौर पर एक गठबंधन बना रहे हैं, बड़ों के साथ तो जा ही रहे हैं। जी।
उन्होंने एक तरह से प्रयास करके और जो उत्तर प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष हैं उन्होंने रामधनी बिंद करके हैं जो भारतीय मानव समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनकी लीडरशिप में एक हिस्सेदारी मोर्चा बना है जिसमें भारतीय मानव समाज पार्टी है, मुसहर आंदोलन मंच है, शोषित समाज राष्ट्रीय पार्टी है और इसके अलावा मानव हित पार्टी है और फिर भारतीय सुहेलदेव जनता पार्टी है, पृथ्वी जनशक्ति पार्टी है, भारतीय समता समाज पार्टी है।
जी। जी।
इसमें प्रजापति समाज के लोग हैं, इसमें नोनिया समाज के लोग हैं, इसमें बिंद, निषाद, राजभर, इस तरह के विभिन्न समाजों के लोग हैं।
जी।
और ये समाज भी जो है वो भारतीय जनता पार्टी की जो आ, का जो आख्यान है, उसका जो राजनीतिक मुद्दा है, उसको प्रचारित प्रसारित करने में और उसको वोट दिलाने में इसकी अपनी भूमिका रही है, सत्रह में रही है और इस दौरान भी ये अपनी भूमिका निभाने के लिए ये हिस्सेदारी मोर्चा बनाया गया है। निषाद पार्टी इसमें नहीं है, आज हो, अगर आज कुछ परिवर्तन होता है तो निषाद पार्टी भी इसमें जुड़ जाएगी। इसमें ज़्यादातर पार्टियां जो है पूर्वांचल में इनकी उपस्थिति है और पूर्वांचल में जो है वो एक तरह से जो भी आ, जैसे मुसहर है तो वो तो दलित है, एससी है। अच्छा, बाकी जो है और जातियां हैं जिसमें ओबीसी वगैरह जातियां हैं, नोनिया वगैरह जो जातियां हैं, तो ये जातियां बीजेपी का जो लक्ष्य है, एक तो बीजेपी और संघ का लक्ष्य, एक तो राजनीतिक सत्ता प्राप्त करना, दूसरे जो है वो जो हिंदुत्व का जो मामला है उसमें जाति तोड़ने का अभियान नहीं है, जाति तोड़ने का एजेंडा नहीं है, वो सोशल इंजीनियरिंग करते हैं और सोशल इंजीनियरिंग में वो हिंदुत्व का की जो आइडियोलॉजी है उससे विभिन्न जातियों को जोड़ते हैं ताकि वह हिंदुत्व, उनका हिंदूकरण हो सके जो है। तो वो हिंदुआइजेशन की प्रोसेस में वो यकीन करते हैं और इन जातियों का हिंदुआइजेशन अलग अलग सिंबल्स को आगे रख करके वो कर रहे हैं। तो इस तरह से जो है ये हिस्सेदारी मोर्चा, आ, और इसीलिए स्वतंत्र देव सिंह ने कहा भी है कि भाई ये लोग राष्ट्रवाद में यकीन नहीं करते।
जी।
तो आ, बल्कि मुझे याद है कि दीनदयाल उपाध्याय का एक कथन भी है कि जो हिंदू समाज की विभिन्न जातियां हैं वो मनुष्य के शरीर के अंगों की तरह हैं। जो जाति तोड़ने की बात करता है वो हाथ पैर तोड़ने की बात करने जैसा है।
जैसे वर्ण बनाया है मनुस्मृति ने, ऐसे इन्होंने जातियों के लिए जी।
हाँ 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 हाँ, ऐसे ही वो, वो जातियों को तोड़ने की बात नहीं करते, सोशल इंजीनियरिंग की बात करते हैं, तमाम जातियों को साथ लेके चलने की, उनका हिंदुआइजेशन करने की बात करते हैं।
जी।
तो वो उस प्रोसेस में हिंदुआइजेशन करेंगे या नेशनल आइडियोलॉजी से, नेशनलिज्म की आइडियोलॉजी से जोड़ेंगे, वो कर रहे हैं। इसके विपरीत जो अंबेडकरवादी दल थे, जो लोहियावादी दल थे, उनकी, उनका जो विचार था ये था कि अंबेडकर का तो साफ कहना था कि जो है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, जाति भेद का बीज नाश, या लोहिया भी जाति तोड़ने की बात करते थे। तो वो जब भी कास्ट का अलायंस बनाते थे, कास्ट का रेनबो बनाते थे, तो उसका उद्देश्य जो है जातियों को, अल्टीमेट एम जो है जातियों को तोड़ने का मामला होता था, जाति विहीन समाज बनाने का होता था। अभी कितना जी, अभी कितना है ये एक अलग बात है, लेकिन दे वर कमिटेड।
लेकिन सभी जाति की बराबरी के साथ भी, सभी बराबरी हो जी हम्म, समता के साथ जी।
और इसीलिए अंबेडकर के निधन पर लोहिया ने कहा था कि मुझे उनके होने से ये यकीन होता था कि हम लोग मिल करके भारतीय समाज से जातियों को मिटा सकेंगे एक दिन। तो
हाँ, जाति तभी भी मिट पाएगी जब उनका आर्थिक और सामाजिक और राजनीतिक सारी हक उन्हें मिलेंगे, तभी जाति भी, वरना सबकी हिस्सेदारी की मांग तो बढ़ेगी ही।
जी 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 जी
अच्छा, एक छोटे से एक दो सवाल और हम बातचीत कर लेते हैं।
जी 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 जी।
क्या हम यूपी के एतबार से आम आदमी पार्टी और ओवैसी की एआईएमआईएम को भी छोटे दलों के तौर पर देख सकते हैं?
हाँ, निश्चित तौर पे अब ये लोग उत्तर प्रदेश के लिहाज से तो छोटे दल ही कहे जाएँगे, क्योंकि
यूपी के एतबार से छोटे ही दल हैं, तो ये भी कुछ भूमिका निभाने जा रहे हैं यूपी चुनाव में महत्वपूर्ण।
निश्चित तौर पे आम आदमी पार्टी के जो नारे हैं, आम आदमी पार्टी का जो एक तरह से आकर्षण है कि हम मुफ्त में बिजली दे देंगे, अच्छा शिक्षा और स्वास्थ्य के मामले पे जो उन्होंने दिल्ली में काम किया है, उस मॉडल को वो प्रचारित कर रहे हैं। लेकिन अभी आम आदमी पार्टी के जो राज्यसभा के सदस्य हैं, वो जिस तरह से समाजवादी पार्टी के साथ अपना एक उनका मिलना जुलना ज़्यादा दिख रहा है और उसकी भाषा बोल रहे हैं और निरंतर वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार को चुनौती दे रहे हैं, उससे जो संभावना जताई जा रही है कि समाजवादी पार्टी और आम आदमी पार्टी के बीच में कोई अलायंस हो सकता है, एक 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 तालमेल हो, तो जो अर्बन मिडिल क्लास है उसमें जो है वो आम आदमी पार्टी की अपनी एक उपस्थिति है।
हाँ, गठबंधन हो या एक तालमेल समझदारी बन जाए। और ये ए I am I am.
हाँ, ओवैसी की जो पार्टी है, ओवैसी की पार्टी का अपना एक एजेंडा है और वो एजेंडा बहुत कुछ कहा जाता है कि भाई वो भारतीय जनता पार्टी को फ़ायदा पहुंचाती है या जो भी है, लेकिन उनका जो उनकी जो थिंकिंग है ये कि आ, जिस तरह से कभी मुस्लिम लीग हुआ करती थी, उस तरह से देश के मुसलमानों की एक अलग पार्टी बने। अभी भारत में ऐसा हो नहीं पाया है, जो उन्नीस सौ सैंतीस वैंतीस के बाद भारत में चीज़ें शुरू हुई थी। अभी भी भारत का जो अल्पसंख्यक समाज है वो किसी गैर मुस्लिम दल के साथ जो है वो जुड़ता है और उसको मतदान करके और एक देश में एक सेकुलर पॉलिटिकल अलायंस बनाने, सेकुलर पॉलिटिकल गवर्नमेंट बनाने की कोशिश करता है। अब वो इतना निराश हो जाए, congress से निराश हो चुका है, लेकिन वो सपा से इतना निराश हो जाए या टीएमसी से इतना निराश हो जाए या कहीं जो है एनसीपी से इतना निराश हो जाए या कहीं सीपीएम से निराश हो जाए, कहीं डीएमके से निराश हो जाए, तब स्थितियां अलग हैं। लेकिन वो अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग जो है वो किसी मुस्लिम पार्टी को वोट नहीं देता इस देश का अल्पसंख्यक, मुस्लिम कैंडिडेट को प्रेफर करता है। लेकिन जो भारत विभाजन से पहले जो स्थितियां थी वैसी स्थिति अभी देश में नहीं आई है।
अच्छा, आ, बस आखिरी सवाल में, क्या बसपा और congress ये गठबंधन और समझौते में नहीं जा रहे हैं? आप क्या देख रहे हैं इसमें?
बसपा और congress तो अब जिस तरह के दावे आ रहे हैं, बसपा बहुत प्रोएक्टिव पार्टी के रूप में दिख नहीं रही है। हालांकि बसपा के पास बड़ा वोट बैंक है, 22 परसेंट वोट जो है कोई छोटा नहीं होता।
जी बेशक।
22 परसेंट मिलने के बावजूद उनकी सीटें 19 सीटें रह गई थी, ये एक अपने आप में कुछ अलग गणित है, जबकि 21 परसेंट वोटों के साथ जो है सपा की सैंतालीस सीटें थी।
जी। बेशक।
तो ये अब बसपा अगर एक्टिव नहीं दिखेगी, एक विपक्ष की भूमिका नहीं निभाएगी तो, और उनका बसपा और congress के जो अलायंस का कोई जो प्रयोग है वो भी सफल नहीं हुआ है अतीत में। अच्छा, congress और सपा के अलायंस का प्रयोग सफल नहीं हुआ है, 19 में सपा और बसपा के अलायंस का प्रयोग सफल नहीं हुआ है।
जी।
तो इन लोगों के जो वोट हैं, खासकर बसपा के जो वोट हैं, वो इस बारे में आ, ऐसी संभावना व्यक्त की जा रही है कि ये वहाँ जा सकते हैं जहाँ कुछ जीत की संभावना हो, और सपा में भी जा सकते हैं, वो congress में भी जा सकते हैं, बीजेपी भी उन्हें खींचने की कोशिश करेगी।
जी।
पिछली बार बीजेपी
अभी फिलहाल दोनों दल ये एकला चलो की राजनीति अभी फिलहाल।
एकला चलो की राजनीति की और ये है मतलब जो है।
बहुत बहुत शुक्रिया अरुण जी आपसे बातचीत के लिए, धन्यवाद।
धन्यवाद मुकुल जी। जी।
तो आपने देखा कि छोटे दल कितने महत्वपूर्ण होते हैं। सीटों के एतबार से भले ये दल दस सीटों पर चुनाव लड़ें, दो जीतें या ना भी जीतें, लेकिन बाकी सीटों पर अपने सहयोगी गठबंधन दलों को काफ़ी फायदा और विपक्षी को काफ़ी नुकसान पहुंचाने की क्षमता रखते हैं। इसके अलावा लोकतंत्र की दृष्टि से भी चुनाव में ज़्यादा से ज़्यादा दलों और लोगों की भागीदारी बेहतर ही है। तो आज चुनाव चक्र में बस इतना ही। अगले एपिसोड में चुनाव के ऐसे ही किसी पहलू पर बात करेंगे। तब तक आप हमारी साइट पर विजिट कीजिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। धन्यवाद।